आइए इनसे जानते हैं कि पहले चरण की शुरुआत कैसी रही है।
पहले चरण के जो हम लोग का विधायक संसद समर, लिखित समर्थन प्राप्त अभियान जो चल रहा है, यह ऐतिहासिक है। यह पक्ष और विपक्ष सब मिल के एक स्वर में कह रहे हैं कि साठ चालीस नहीं चलतो, हकमार नीति नहीं चलतो, बाहरी नीति नहीं चलतो। बहुमूल्य वोट दे करके विधायक और सांसद बनाए हैं, उसको जा जा के पूछ रहे हैं कि साठ चालीस चलतो कि ना चलतो, तो साठ चालीस तो नहीं चलतो। अगर साठ चालीस चलतो रहना होता तो झारखंड क्यों गठन हुआ है? झारखंड गठन हुआ है अलग राज्य, मतलब साठ चालीस नहीं चलतो। और वे तमाम विधायक सांसद लोग साठ चालीस नए चलतों को समर्थन दे रहे हैं, जो थोड़ा दूरदृष्टि सोच पा रहे हैं, जो बाहरी प्रेम के माया जाल में नहीं फंसे हुए हैं, जो बाहरी भूमाफियाओं के चंद स्वार्थ लाभ, क्षणिक लाभ के मोह माया में नहीं फंसे हुए हैं, वैसे विधायक, तमाम विधायक और सांसद का यह वक्त जानने की जरूरत है, यह वक्त जानने की समय है कि कौन विधायक साठ चालीस चलतों के साथ है और कौन विधायक संसद साठ चालीस नए चलतों के साथ है। और जो विधायक सांसद बाहरी प्रेम, बाहरी माया जाल, बाहरी भूमाफियाओं के इर्द गिर्द में क्षणिक लाभ और लालच के चक्कर में साठ चालीस नए चलतों समर्थन देने में आनाकानी कर रहे हैं, टाल मटोल कर रहे हैं, किंतु परंतु बट कर रहे हैं, वो समझिए वो साठ चालीस चलतो कहना चाह रहे हैं। साठ जो साठ चालीस नए चलतो को समर्थन नहीं कर रहे हैं और कह रहे हैं कि साठ चालीस चलतो, वैसे विधायक सांसद 2024 में नए चलतो और साठ चालीस नए चलतो का आंधी में सब उड़ जाएगा। जो अभी साठ चालीस चलतो कह रहे हैं सबका सब उड़ जाएगा, क्योंकि सरकारी आंकड़ा कहता है मैडम कि झारखंड का तृतीय और चतुर्थ वर्ग में तीन लाख बावन हजार रिक्त पद है और सरकार से रजिस्टर्ड जो बेरोजगारों की संख्या है वह लगभग छह लाख है। मतलब।
मैं देवेंद्र नाथ महतो ऑन कैमरा रिकॉर्डेड दावा कर सकता हूँ कि अगर झारखंडी हित में खतियान आधारित संवैधानिक नियोजन नीति लागू हो, होती है तो झारखंड के प्रत्येक परिवार से एक एक सरकारी नौकरी होगा, प्रत्येक परिवार से एक एक सरकारी नौकरी होगा। एकदम कन्फर्म, कन्फर्म तो कन्फर्म, हर एक परिवार से एक एक सरकारी नौकरी होगा। लेकिन वर्तमान
साठ चालीस नाई चल तो इसे लेकर के लगातार छात्र यहाँ पे आंदोलन रहते हैं। अभी कुछ दिनों पहले छात्रों ने बताया था कि वो तीन चरण में इस बार आंदोलन करने जा रहे हैं, जिसमें कि पहले चरण की शुरुआत इन्होंने कर ली है। अभी हमारे साथ मौजूद है छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो। आइए इनसे जानते हैं कि पहले चरण की शुरुआत कैसी रही है।
पहले चरण की जो हम लोग का विधायक सांसद समर, लिखित समर्थन प्राप्त अभियान जो चल रहा है, यह ऐतिहासिक है। यह पक्ष और विपक्ष सब मिल के एक स्वर में कह रहे हैं कि साठ चालीस नहीं चलतो, हकमार नीति नहीं चलतो, बाहरी नीति नहीं चलतो। और झारखंड के इतिहास में पहली बार संपूर्ण झारखंड पांचों प्रमंडल 24 जिला इक्यासी विधानसभा क्षेत्र के लोग एक साथ एक मुद्दा पे लड़ लड़ रहे हैं और तमाम राज्य के विधायक और सांसद जिसको अपना बहुमूल्य वोट दे करके विधायक और सांसद बनाए हैं, उसको जा जा के पूछ रहे हैं कि साठ चालीस चलतो कि ना चलतो। तो साठ चालीस तो नहीं चलतो। अगर साठ चालीस चलतो रहना होता तो झारखंड क्यों गठन हुआ है? झारखंड गठन हुआ है अलग राज्य, मतलब साठ चालीस नहीं चलतो। और वे तमाम विधायक सांसद लोग साठ चालीस नए चलतों को समर्थन दे रहे हैं, जो थोड़ा दूरदृष्टि सोच पा रहे हैं, जो बाहरी प्रेम के माया जाल में नहीं फंसे हुए हैं, जो बाहरी भूमाफियाओं के चंद स्वार्थ लाभ, क्षणिक लाभ के मोह माया में नहीं फंसे हुए हैं, वैसे विधायक सांसद जो दूर दृष्टि देख पा रहे हैं, जो राज्य के लिए भला सोच रहे हैं, जो यहाँ के नौकरी, माटी, जल, जंगल, जमीन, यहाँ के पहाड़, पर्वत, नदी, नाला, झरना को से प्यार कर रहे हैं, उसके बारे सोच रहे हैं, वैसे तमाम विधायक सांसद लोग समर्थन कर रहे हैं। तो आज तमाम विधायक और सांसद का यह वक्त जानने की जरूरत है, यह वक्त जानने की समय है कि कौन विधायक साठ चालीस चलतों के साथ है और कौन विधायक सांसद साठ चालीस नए चलतों के साथ हैं। और जो विधायक सांसद बाहरी प्रेम, बाहरी माया जाल, बाहरी भूमाफियाओं के इर्द गिर्द में क्षणिक लाभ और लालच के चक्कर में साठ चालीस नहीं चलतो समर्थन देने में आनाकानी कर रहे हैं, टाल मटोल कर रहे हैं, किंतु परंतु बट कर रहे हैं, वो समझिए वो साठ चालीस चलतो कहना चाह रहे हैं। साठ चालीस चलतो कहना चाह रहे हैं, अर्थात राज्य का जो एक नीति के तहत जो यहाँ की नौकरी और नौकरी के साथ साथ यहाँ की माटी, यहाँ की जंगल, यहाँ की पहाड़, पर्वत, नदी, नाला, झरना को बेचना चाह रहे हैं। तो इसीलिए आज हम कह देना चाहते हैं, जो साठ चालीस ना चलतो को समर्थन नहीं कर रहे हैं और कह रहे हैं कि साठ चालीस चलतो, वैसे विधायक सांसद 2024 में ना चलतो और साठ चालीस ना चलतो का आंधी में सब उड़ जाएगा। जो अभी साठ चालीस चलतो कह रहे हैं, सबका सब उड़ जाएगा। क्योंकि सरकारी आंकड़ा कहता है मैडम कि झारखंड का तृतीय और चतुर्थ वर्ग में तीन लाख बावन हजार रिक्त पद है और सरकार से रजिस्टर्ड जो बेरोजगारों की संख्या है वह लगभग छः लाख है। मतलब मैं देवेंद्र नाथ महतो ऑन कैमरा रिकॉर्डेड दावा कर सकता हूँ कि अगर झारखंडी हित में खतियान आधारित संवैधानिक नियोजन नीति लागू हो, होती है तो झारखंड के प्रत्येक परिवार से एक एक सरकारी नौकरी होगा, प्रत्येक परिवार से एक एक सरकारी नौकरी होगा, एकदम कन्फर्म, कन्फर्म तो कन्फर्म हर एक परिवार से एक एक सरकारी नौकरी होगा। लेकिन वर्तमान झारखंड की सरकार बाहर को नौकरी देने के लिए टेंडर लेके रखी है और यहाँ के तमाम जो तीन लाख बावन हजार रिक्त पद है उसको बेचने का साजिश रच रही है। तो आज हम लोग ये सब होने नहीं देंगे। चूंकि यह जो नियुक्ति निकालने की बात कही जा रही है, छब्बीस हजार शिक्षक बहाली की बात कही जा रही है, लाखों नौकरियां देने की बात कही जा रही है, यह वैसा ही है जैसे देवेंद्र नाथ महतो को कोई बड़का एकदम हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से कहेंगे कि आपको मास्टर डिग्री देते हैं 99 परसेंट वाला, 99 परसेंट वाला हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से मास्टर का डिग्री दे रहे हैं, लेकिन उस डिग्री में देवेंद्र नाथ महतो का नाम ही नहीं है, तो वह डिग्री मेरा किस काम का। उसी प्रकार लाखों परीक्षा नियुक्ति का विज्ञापन की बात कर रहे हैं, लेकिन उस विज्ञापन में झारखंड शब्द का जिक्र नहीं है, तो बताइए वह झारखंडियों के किस काम का। मतलब हम स्पष्ट कहना चाह रहे हैं कि यह जो विज्ञापन निकाला जा रहा है, जो तृतीय और चतुर्थ वर्ग की नौकरी में झारखंड का शब्द नहीं है, मतलब यह बाहरी हाथ हाथों बेचा जा रहा है और झारखंड का सरकारी तंत्र को बाहरी गुलाम का पेच में फंसाने का साजिश रचा जा रहा है और बाहरी गुलाम का फे, में सरकारी तंत्र को गुलाम बना करके यहाँ की भाषा, संस्कृति, माटी सबको गिरवी रखना चाह रहा है। और बताइए, अभी तृतीय और चतुर्थ वर्ग के विज्ञापन में झारखंड शब्द को गायब कर दिया, उड़ा दिया। ऐसे ऐसे गद्दार, बाहरी मोह माया लालच क्षणिक लाभ वाले भी जो दूरदृष्टि नहीं सोच सकते हैं, ऐसे विधायक सांसद रहेंगे तो निश्चित ही यह राज्य का जो है कि भारत का मानचित्र से झारखंड को ये लोग गायब करा देंगे, पूरा खोखला बना देंगे ये लोग। इसीलिए हमारा पूर्वज कट के मर के खून बहा के ये राज्य लिया है, तो इस राज्य को बचाने का हम लोग संकल्प लिया है, इसको हर हाल में बचाएंगे। और आगामी 25 मई तक यानी और आने वाले 9 दिनों के अंदर हम तमाम इक्यासी विधायक और चौदह सांसद को एक स्वर पे साठ चालीस नए चलतो कहने को मजबूर करेंगे। और जो विधायक सांसद समर्थन लिखित नहीं करेंगे उसको हम लोग यहाँ के तमाम स्थानीय लोगों से हम अपील करेंगे कि उस विधायक को चिन्हित करिए, चिन्हित करिए, चिन्हित, उसको टारगेट करिए, टारगेट, उसको सामाजिक बहिष्कार करने का काम करिए, उसको धार्मिक प्रोग्राम हो, कल्चरल प्रोग्राम हो, सांस्कृतिक प्रोग्राम हो, ब्याह हो, शादी हो, उसको कहीं जो है कि बुलाना छोड़ दीजिए। उसको कोई अभी जो है कि अब झारखंड बार बार नहीं लड़ेगा, झारखंड एक बार आर और पार का लड़ाई लड़ रहा है और यह अंजाम तक लड़ेगा।
सरकार जिस तरीके से विज्ञापन निकाल रही है, विज्ञापन में आपका कहना है कि झारखंड का कहीं नाम नहीं है, लेकिन मुख्यमंत्री के द्वारा ये कहा जा रहा है कि विज्ञापन हमने झारखंडियों के लिए ही निकाला है।
अरे देवेंद्र नाथ महतो का कहना या सरकार का कहना जाए भाड़ में, हम हवा हवाई नहीं कहते। अब विज्ञापन निकाल के देखिए ना, राज्य के तमाम, देश के तमाम राज्य, चाहे जम्मू कश्मीर से लेकर हम तमिलनाडु तक की बात करें, चाहे गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक की बात करें, तमाम राज्य के तृतीय और चतुर्थ वर्ग की नौकरी में उस राज्य का स्थानीय निवासी का जिक्र स्पष्ट रूप से विज्ञापन पे लिखा हुआ है। हम ऑन कैमरा पटक देंगे जब मुख्यमंत्री बोलेंगे। और झारखंड का अभी विज्ञापन पीजीटी का भराया, लैब असिस्टेंट टेक्नीशियन का भराया, बालिका प्लस टू विद्यालय प्राचार्य का भराया, झारखंड शब्द का जिक्र नहीं है। यह कागज कुछ और कह रहा है, मुख्यमंत्री कुछ और कह रहा है, तो हम कैसे मानेंगे? जो कागज कह रहा है वो जायज है, इसलिए कागज कह रहा है, यहाँ झारखंड शब्द का जिक्र नहीं है, मतलब यहाँ झारखंडियों की कोई काम का नौकरी नहीं है।
जिस तरीके से आप लोगों ने अभी समर्थन पत्र के लिए विधायक को दिए हैं, तो अभी तक कितने विधायकों ने आप लोगों को इसका जवाब वापस दिया है?
अभी तक में टोटल बारह विधायक जो भी हैं वो समर्थन प्राप्त दिए हैं और हमारा जो आंदोलन का जो फर्स्ट चरण चल रहा है इसमें जितने भी विधायक हैं उसने किसी ने मना नहीं किया है। वो सभी ने छात्रों के प्रति यानी जो साठ चालीस है उसका पूरा समर्थन मिल रहा है हम लोग का और आने वाला जो भी इक्यासी जो विधायक हैं उनका पूरा समर्थन मिलेगा और जो भी अगर विधायक का समर्थन नहीं मिलता है तो उसका हम लोग पूरा जोर से विरोध करेंगे।
जिस तरीके से आप लोगों ने अभी बताया कि आप लोग ग्रामीणों से अपील करेंगे, आप लोगों ने ग्रामीणों को पहले ये पूरी बात बताई है कि साठ चालीस की जो नाय चलतों की जो आप लोगों ने आंदोलन जो चला रहे हैं वो उनके हित में ही चला रहे हैं?
हाँ, ये तो क्योंकि ये जो साठ चालीस नियोजन नीति है ये अभी से नहीं चल रही है, पिछले चार साल चार महीनों से चल रही है। तो यहाँ बहुत सारे आंदोलन हुए, जो लास्ट टाइम हम लोग का आंदोलन हुआ था सत्रह अठारह उन्नीस, उससे भी पूरे ग्रामीण लोग जान गए हैं। और उसके बाद जो हम लोग का आंदोलन जो चल रहा है एक महीने का, इसमें इसमें और पूरी तरह से जान चुके हैं, क्योंकि जो भी बाहर से जो भी पेरेंट हैं अपने बच्चों को भेजते हैं अच्छे अच्छे सिटी में पढ़ने के लिए, या रांची हो या जमशेदपुर हो या बोकारो हो या फिर आपका हजारीबाग हो, तो सोचते हैं कि मेरा बेटा या बेटी पढ़ लिख के एक अच्छा जॉब करे। लेकिन यहाँ जो गवर्नमेंट है वो पूरा मतलब कि बाहरियों के लिए ये जॉब लेके आई है, ये झारखंड हित के लिए लेके नहीं आई है। तो जिसके कारण परि जो भी उनके पेरेंट है वो सब भी हम लोग को सपोर्ट कर रहे हैं।
जिस तरीके से लगातार आप लोग यहाँ पे आंदोलन कर रहे हैं और उस आंदोलन का कहीं ना कहीं निष्कर्ष भी निकल करके सामने आते हुए दिख रहा है, तो क्या इसमें मुख्यमंत्री के तरफ से कोई भी आया है आप लोगों से अभी तक बातचीत करने के लिए?
देखिए, ये तो राज्य के लिए दुर्भाग्य की बात है। माननीय मुख्यमंत्री जी को सोचना चाहिए इस पर कि आज एक छोटे कमरे में, लाइब्रेरी में और अपने रूम में पढ़ने वाले छात्र आज क्यों सड़कों पे आंदोलनरत हैं, आज क्यों वो सड़क पर आंदोलन कर रहे हैं? क्यों कि वो गलत नीति लेकर जो राज्य सरकार आई है, हम लोग पढ़े लिखे, हम लोग को राज्य सरकार हम लोग को बोका बनाने का या फिर बेवकूफ़ बनाने का कोशिश ना करें, ठीक है ना। जिस तरह हमारा तृतीय वर्गीय या चतुर्थ वर्गीय नौकरी में अन्य राज्यों में जो हम लोग को संरक्षित किया गया है, वैसे ही हम लोग मांग कर रहे हैं कि हमारा राज्य जो झारखंड है उसमें भी ये तृतीय वर्गीय चतुर्थ वर्गीय की नौकरी में यहाँ के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नौकरी संरक्षित किया जाए और हम लोग को अवसर प्रदान किया जाए। क्योंकि ये राज्य हम लोग को पता है उस समय तीन राज्य अलग हुए थे, लेकिन राज्य झारखंड जैसे राज्य ने जितने अपना बलिदान दिया है, जितना संघर्ष किया है, उतना किसी राज्य ने संघर्ष नहीं किया है। इस राज्य को अलग होने के लिए हमारी माताओं बहनों ने, हमारे पूर्वजों ने, हमारे परिवारों ने बलिदान दिया है, खून बहाया है। तो आज ये राज्य अगर गलत दिशा की ओर जा रहे हैं और यहाँ के बेरोजगार युवा, यहाँ पे झारखंड के तमाम जितने भी है, अगर इस नीति का विरोध ना करें तो ये भी तो गलत बात है ना। हाँ, तो मैं आज इसीलिए मैं इस नीति का विरोध कर रहा हूँ। साठ चालीस नाई चलतो, साठ चालीस नाई चलतो, राज्य के युवाओं के हित में नीति लेकर आए और एक साफ सुथरी नीति लेकर आए। क्योंकि हम पढ़ने लिखने वाले यहाँ पे रांची जिला या अन्य जिलों में एक नौकरी लेने के लिए आए थे, एक नौकरी लेके राज्य की उन्नति और प्रगति में अपना योगदान देने के लिए आए थे, लेकिन ये राज्य सरकार कहीं ना कहीं हम लोगों को बाध्य कर दी है आंदोलन करने के लिए। आज आंदोलन के लिए हम लोग सड़कों पर हम लोग आंदोलन कर रहे हैं, आज आज पार्क में बैठ के हम लोग को आंदोलन करना पड़ रहा है। क्यों ऐसा हम लोग को करना पड़ रहा है? ये राज्य सरकार को सोचना चाहिए कि आखिर सड़क छात्र जो है आज क्यों आंदोलनरत है इतने।
कहीं ना कहीं अब सरकार के पास उनके कार्यकाल का ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है, ऐसे में क्या लगता है आप लोग जो दबाव उन पे बना रहे हैं वो पूरी तरीके से सफल हो पाएगा?
बिल्कुल सफल होगा। कुर्सी बचाने के लिए कौन नहीं अपना काम करता। आज देखिए अभी हम लोग का जो आंदोलन है, बहत्तर घंटा का आंदोलन जो हुआ, इसका एक दबाव देखने के मिला कि छात्रों को बांटने के लिए राज्य सरकार ने एग्ज़ाम कैलेंडर लेकर आया है। वो लोग कह रहे हैं कि वो एग्ज़ाम कैलेंडर नहीं है, वो एक ठाकुर प्रसाद का कैलेंडर है। जिस तरह से उसमें दिया हुआ था प्रथम सप्ताह में, मई का प्रथम सप्ताह में सीजीएल का फॉर्म का जो है सो विज्ञापन आना था या भरना था, वो फेल हो गया। तो इससे छात्र में एक असंतोष पैदा हो रही है कि राज्य सरकार तो कैलेंडर लेके आई है, लेकिन वो सही जो तय समय समय पे वो जो है वो विज्ञापन नहीं ला रही है और अपना जो फॉर्म फिलअप नहीं करा पा रही है। तो ये तो देखना पड़ रहा है ना छात्रों को कि ये कहीं ना कहीं राज्य जो सरकार जो है वो छात्रों को छलने का काम कर रही है, छात्रों को दिग्भ्रमित करने का काम कर रही है।
जिस तरीके से अभी यहाँ पे हमने छात्र नेता से बात की और उनके साथियों से भी बात की और ये बात जानने की कोशिश की है कि कहीं ना कहीं इनका जो आंदोलन पिछले महीने भी चला था और फिर ये इन्होंने अभी अपने तीन चरण में फिर से आंदोलन की शुरुआत की है। ये जो पहले चरण की जो शुरुआत हुई है उसमें ये टोटल इक्यासी विधायकों और चौदह सांसदों को समर्थन पत्र जाकर के सौंपेंगे और उसके बाद उनसे वापस में उसका जवाब लेंगे। अब देखना ये है कि जिस तरीके से विधायक अभी इन्हें यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हैं और जो विधायक अभी इन्हें यहाँ सपोर्ट नहीं करेंगे तो उसके बाद फिर दूसरे चरण में ये लोग क्या कुछ करते हैं। और ये भी देखने लायक वाली बात रहेगी कि जिस तरीके से अभी हेमंत सरकार के पास उनके कार्यकाल का ज़्यादा समय नहीं रह गया है, उसमें क्या ये छात्रों का जो आंदोलन है वो उन्हें झारखंड में झारखंडियों का हक दिलाने में कामयाब होता है या नहीं। ऐसे खबरों के अपडेट्स के लिए आप मेरे साथ बने रहें। मैं प्रेरणा चौरसिया, दृष्टि नौ रांची।